ओम नमस्ते जी, मैं Agni Dev Arya. आज का हमारा विषय है, क्या हमारे शरीर में जो धातु का वेग होता है उस वेग को रोकना चाहिए या नहीं रोकना चाहिए। आज इस बात को लेकर के नौजवानों में बहुत बड़ी भ्रांति फैली हुई है और नौजवान अपने जीवन का इस गलत भ्रांति के कारण दिन प्रतिदिन अपना नाश कर रहे हैं। कैसे? आपको पता है, जब नौजवान के अंदर उत्तेजना आती है तो उत्तेजना आने पर वो सोचता है, यदि मैंने इसे रोक लिया तो मेरे शरीर में हानि हो जाएगी, तो रोकूं क्यों? फिर उसने वीडियो सुन रखी है, फिर वो सोचता है चलो मैं इससे अपने हाथ से अपनी मूत्रेंद्रिय से गलत काम ही कर लेता हूं, कम से हानि तो होनी है, रोकूंगा तब होनी है, यदि नहीं रोकूंगा कम से कम मजा तो आ जाएगा। इस तरह ऐसी ऐसी बातें सोचकर आज इस देश का नौजवान दिन प्रतिदिन अपना नाश कर रहा है। आज इस वीडियो में मैं एक एक चीज की पोल खोलने जा रहा हूं। अनेकों वीडियो बना रखी हैं इस देश के नौजवानों को बर्बाद करने के लिए। आज आप अपनी बुद्धि से निर्णय कर लेना क्या गलत है और क्या सही। मैं ऋषियों के प्रमाण देकर बात करूंगा। देखिए, यहां पर हमारे यहां तेरह प्रकार के वेग बताए गए हैं शरीर में, जिसमें भूख, भूख, प्यास, आंसू, नींद, सांस, खांसी, मल, मूत्र, अपान वायु। अपान वायु मतलब जो पाद आते हैं, वीर्य, वमन, उल्टी, उल्टी आना, जंभाई आना और डकार। ये तेरह प्रकार के वेग हैं। इन वेगों में एक वेग है वीर्य का वेग। अब बात आई जो जितने प्रकार के ये वेग हैं, अब इनमें विचार करो, ये वेग सारे अपने आप होते हैं या इन वेगों को हम पैदा करते हैं, विचार करो। लेकिन एक जो वेग है, अब डकार आई है अपने आप आ रही है, चाहे हमारी अपान वायु पाद आ रहे है वो अपने आप आ रहा है, हमें छींक आ रही है वो अपने आप आ रही है, या छींक आने के लिए हम कोई विशेष वीडियो देखते हैं, या विशेष हम, उसके लिए कोई विशेष बातें सुनते हैं, या छींक आए मैं उसके लिए विशेष किताबें पढ़नी पड़ती हैं, विशेष चित्र देखने पड़ते हैं, आती है अपने आप। तो इसी तरह ये वेग अपने आप होते हैं, लेकिन एक वेग है वीर्य का वेग। वो वेग कैसे अपने आप नहीं होता, वो हमें लेके आना पड़ता है। उसके लिए नौजवान क्या करता है, कोई अश्लील चीज देखेगा, पढ़ेगा, सुनेगा या कुछ और होगा, तब उसको वेग आता है। तो सीधी सी मात्रा में, सीधी सी बात यह है, ये वेग अपने आप नहीं होता, इसे हम पैदा करते हैं। और जिस चीज को हम पैदा करते हैं, जिस चीज को हम स्वयं करते हैं, उस चीज को हम रोक भी सकते हैं। तो इसलिए अब इसको रोकना चाहिए कि नहीं चाहिए, कब रोकना चाहिए, कब नहीं रोकना चाहिए, इस विषय पर भी हम विचार करेंगे। उससे पहले एक बात और कर लेते हैं।
आपको पता है इसमें भूख का भी वेग है। अब आप किसी प्राकृतिक चिकित्सक से पूछना, किसी डॉक्टर से पूछना जो प्राकृतिक चिकित्सा वाले हैं, कि भूख को रोकने पर, उपवास करने पर शरीर में कितना ज़्यादा लाभ मिलता है, पूछना। और किस अवस्था में उपवास किया जाता है, किस अवस्था में भूख के वेग को रोका जाता है, वो चीज़ें पूछना। अरे लाभ मिलता है लेकिन उसकी एक अवस्था होती है। तो इसी तरह वीर्य के वेग को भी रोकने की एक अवस्था होती है, उस अवस्था में आप उसे रोकते हैं तो आपके शरीर में विशेष लाभ आपको मिलेगा। लेकिन कब नहीं रोकना वो मैं इस वीडियो में ज़रूर बताऊँगा। आगे आइए, नींद का भी वेग। आप किसी कमांडो से मिलना और किसी कमांडो से पूछना, ट्रेनिंग के दौरान आपको कितने दिन सोने नहीं दिया गया, कितने दिन और कितनी रात आपको सोने नहीं दिया गया, आपकी नींद के वेग को क्यों रोका गया, आप किसी कमांडो से पूछना। यहां पर नींद का वेग भी रोका जाता है। तो यह कहने का मतलब यह है, हर चीज की अपनी अपनी जगह एक भूमिका होती है। अब जो चीज, जैसे दो ट्रेन आ रही हैं, एक ट्रेन का चालक कोई और है, वो अपने आप चली आ रही है, यदि हम उसे रोकने की कोशिश करेंगे तो बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। और एक के चालक हम हैं, हम उसे रोकना चाहे तब रोक सकते हैं। तो इसीलिए मैं आपको यही समझाना चाहता हूं, जितने भी वेग हैं इन सब में जो काम का वेग है, जो वीर्य का वेग है, वो हम हम पैदा करते हैं और हम उसे रोक भी सकते हैं। अब रोकने की बात आई, वो भी मैं आपको बता देता हूं। क्या हमारे ऋषि मुनियों ने भी रोका इसको? बिल्कुल रोका है। मैंने पिछली वीडियो में आपको छांदोग्य उपनिषद के उदाहरण दिए, मैंने आपको इतरा के पुत्र महिदास का उदाहरण दिया, वो भी अपने काम के वेग को रोकते हैं। वो कैसे रोकते हैं? वो कहते हैं, ए, मे, ए मेरे ब्रह्मचर्य में उत्पन्न होने वाले विघ्न, तू मुझे क्यों सता रहा है, मैं तेरी चोट से हरगिज नहीं डिगूंगा। कहने का मतलब है वो भी अपने काम के वेग को रोक रहा है और उसे पता है कि मुझे कब तक रोकना है, उसको वो भी जानकारी है। आप आगे आ जाइए, मैंने आपको एक और वीडियो डाली, कई वीडियो तो देखते नहीं, फोन मिलाएँगे मेरे पास, फोन का टाइम पता नहीं उन्हें कितने टाइम है। हाँ जी अभी मेरे पास फोन आ रहा था, बार बार फोन आते रहते हैं। भाई कम से कम वीडियो तो देख लो तुम्हें, पांच पांच मिनट की वीडियो तुम देख नहीं सकते, तुमने इलाज चाहिए अपने गुप्त रोगों का, है ट्रीटमेंट तुमने वो चाहिए, सारी बातें बता रखी हैं। वैसे मेरा स्वभाव थोड़ा कड़क है, ऐसे मत समझ लेना मैं ज्यादा धमका रहा हूं। तो मेरा कहने का मतलब यह है, फिर छांदोग्य उपनिषद में आया, वो वसु ब्रह्मचारी कहता जब उसके ब्रह्मचर्य में बाधा उत्पन्न होती है, हे प्राणो हे वसुओ, मैंने तो वसु ब्रह्मचर्य का निश्चय किया था, किंतु यह तो मेरा कनिष्ठ ब्रह्मचर्य था, आप मुझे इस योग्य बनाइए कि मैं इस ब्रह्मचर्य को पार कर सकूं और मैं मध्यम ब्रह्मचर्य में प्रवेश कर सकूं, मैं इस विघ्न को हटा सकूं।
उन वो भी अपने विघ्न को, अपने वेग को रोकते हैं। ऋषियों ने बताया, उपनिषदों में आया है। तो मैं आपको कहता हूं, इस वेग को रोकना चाहिए। कब तक लोग कहते हैं अब कब नहीं रोकना चाहिए, उस बात को भी आप समझे कि कब नहीं रोकना चाहिए। वीर्य के वेग को तब नहीं रोकना चाहिए, कब? जब पति और पत्नी संयोग कर रहे हैं। लेकिन कब? यानी कि हर रोज ले तीसरे दिन कुआड़ बंद कर लें, ऐसा नहीं। जब पति और पत्नी संतान उत्पन्न करने के लिए गर्भाधान संस्कार के बाद पति पत्नी संयोग कर रहे हैं, उस समय ऐसी अवस्था में जब वीर्य अपने स्थान को छोड़ चुका होता है, उस समय में पति अपने, पुरुष अपने वेग को ना रोके। लेकिन कंडीशन वही है, कब? जब वो संतान उत्पन्न करने के लिए संयोग कर रहा है। जहां संतान उत्पन्न करने के लिए संयोग नहीं होता, वहां पर वेग को आपको रोकना चाहिए और आप उसे अवश्य रोकें, जरूर रोकें उसको मजबूती से कि मुझे ब्रह्मचर्य पालन करना है। लेकिन लोगों ने कही ये बात, क्या कही? बोला जी ये तो शरीर ने, वीर्य ने तो स्थान छोड़ दिया है, अब ये तो नुकसान करेगा ही, हानि तो हो ही ली। अब इसको एक और उदाहरण से समझो। मान लीजिए आप कुछ गेहूं लेके जा रहे हैं, या आप ये मान लीजिए आप जीरी लेके जा रहे हैं, धान लेकर जा रहे हैं, और कहीं खेत में वो गिर गई, ठीक है। आपने जब ध्यान किया तो उसमें एक दो दिन बीत चुका था, अरे भाई वो बीज तो वहां गिर गया। अब एक दो दिन बाद वो बीज फुलाव ले चुका था और उसमें अंकुर फूटने वाले थे। अब उसने कहा भाई बीज तो खराब हो ही गया है, अब क्या है, अब इसको कम से कम उगने ही दो, अब इसको उगने अंकुरित ही होने दो, पेड़ हो जाएंगे, क्या बात है, फसल हो जाएगी। लेकिन अब मौसम तो नहीं है, अरे अब उस फसल का मौसम ही नहीं है, और ये भले ही अंकुरित हो जाएं पर ये अच्छे से अन्न नहीं देंगे, तो बीज तो खराब हो ही हो गया। यदि आप इसे अब भूमि से नहीं हटाओगे तो ये आपकी भूमि को भी घेरेंगे, भूमि को भी खराब करेंगे, क्योंकि अब इसका मौसम ही नहीं है। तो ठीक इसी तरह यदि आपके शरीर से, यदि आपके अंदर वेग आ गया है, फिर आपने रोक लेते हैं तो इससे लाभ है। यदि आप नहीं रोकते और आपने उस चीज का मजा ले लिया तो कहते हो संस्कार बनेंगे वासना के, वासना के संस्कार बनेंगे। तो समझ लेना इस बात को ध्यान से। मैं कहता हूं, आप पता नहीं यहां तक कितने लोग वीडियो देखते होंगे, मुझे नहीं पता, क्योंकि कहां टाइम है लोगों को ब्रह्मचर्य की बातों का, किसके पास समय है। मैं आपको बता देता हूं आज मेरी एक खास बात। मैं बचपन से आज तक मैंने जीवन में एक बार भी, मैंने पहले भी बताया है, कभी किसी महिला के साथ शारीरिक संबंध नहीं बनाए, संभोग नहीं किया है। मैंने एक बार भी हस्तमैथुन नहीं किया है अपने जीवन में।
क्यों? क्यों नहीं किया है? क्योंकि मुझे बचपन में ये बात पता चल गई थी कि जो काम वासना का जो मजा है इतना खतरनाक है, एक बार जिसको इसकी लत लग जाती छूटना मुश्किल हो जाता है। अब मान लीजिए, अब मैं चौंतीस पैंतीस साल का हो गया हूं, क्या मेरे अंदर वेग नहीं आया होगा? और मैं सोचूं अरे नहीं चलो करके देख लूं, और उसे मुझे उस काम वासना का और सुख पता चल जाए, वो संस्कार पड़ जाए कि नहीं पड़ जाए? तो इसीलिए आपको इन चीजों को रोकना है, ब्रह्मचर्य पालन करना है मजबूती से, वेग को रोको। अरे नहीं नहीं मैं ब्रह्मचारी हूं, मैंने तो ऐसा सुना है कि जिस समय शरीर से वीर्य निकलता उसी समय आदमी विशेष सुख की, विशेष आनंद की अनुभूति करता है। अब हमने उस सुख को देखा ही नहीं है, तो ब्रह्मचर्य पालन करना क्या मुश्किल है? तो आपने इस चीज को समझें। आज नौजवानों को बर्बाद करने की बहुत भयंकर योजनाएं चली, योजनाएं। नौजवान खत्म हो लिए, खत्म है, कौन बचाओगा इन्हें? तरह तरह की वीडियो, ये वीडियो, वो वीडियो, ये ये पता नहीं क्या क्या बनाते रहते हैं। ब्रह्मचर्य की बात है नहीं कुछ पल्ले, कोई ऋषियों की बात पढ़नी नहीं। तो मैं आपको कहना चाहता हूं इस विषय में आप समझिए, वीर्य के वेग को रोकें, ऋषियों के प्रमाण से जानें। हाँ, जिसमें पति और पत्नी सिर्फ और सिर्फ संतान उत्पन्न करने के लिए एक दूसरे से संयोग करें, उस समय ना रोकें। वो भी संतान उत्पन्न करने के लिए, वैसे नहीं कि पति पत्नी का तब मन करे तब लगे। ये संस्कार पड़ते हैं वासना के, बच्चों में भी संस्कार पड़ते हैं। फिर कहते हैं हमारे बच्चे अच्छे नहीं हैं। क्यों अच्छे बनेंगे भाई? तू तुमने ब्रह्मचर्य पालन किया था, तुमने किया तो तुम्हारे बच्चे करते। तो इन बातों को आप समझें। कई बार माता पिता अच्छे भी होते हैं, बच्चे गलत संगत के कारण फंस जाते हैं, गलत संगत मिल जाती है, माता पिता अच्छे होते हैं। तो ब्रह्मचर्य पालन मजबूती से करें। जो अगली वीडियो है, अगली वीडियो जो एक और बहुत बड़ी भ्रांति फैली हुई है कि औरत में पुरुष से ज्यादा आठ गुना ज्यादा काम वासना होती है, इसकी बहुत खतरनाक पोल खोलने जा रहा हूं मैं इस बात की अगली वीडियो में। और ये वीडियो हर रोज डाल दें क्या प्रतिदिन? अरे खूब मैटर है मेरे पास, कोई मैटर की कमी नहीं है। आपकी जो राय हो वो जरूर दें। और मैं थोड़ा सा वाणी मेरी कड़क है, लेकिन ऐसी बात नहीं है भाई, हृदय में आप लोगों के प्रति बड़ा प्यार और बड़ा सम्मान है। आप जो ब्रह्मचर्य का प्रयास कर रहे हैं, आज सवा अरब की जनसंख्या में आर्यावर्त में, और इतनी बड़ी संख्या है पूरे देश में, उनमें से आप चंद लोग ब्रह्मचर्य में रुचि रखे हुए हैं, ये बहुत बड़ी बात है। तो मैं आप सबका बहुत हृदय से सम्मान करता हूं। और मेरे पास ये है ना, बिना वीडियो देखे फ़ोन करते रहते हैं भाई, बिना वीडियो वीडियो देखते नहीं और खाम खाई के फ़ोन करते रहते हैं। अब रो हर रोज़ कितने फ़ोन आते होंगे? तो फ़ोन जब आप सारी वीडियो देख लें फिर भी आपको कोई दिक्कत हो तो फ़ोन करो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं फ़ोन स्विच ऑफ रखना पड़ता मुझे, पहले तो किसी ब्रह्मचारी को भी दे देता था मैं, तो दोपहर को एक से तीन बजे के बीच में कर लिया करो। कोई विशेष बात हो तो व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ दिया करो, ठीक है।
ब्रह्मचर्य मजबूती से नए जीवन की शुरुआत करो, बनो खंड प्रचंड ब्रह्मचारी। नमस्ते, धन्यवाद।